हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका आपके अपने यूट्यूब चैनल easemyinvestments में। जिस शेयर की आज हम बात कर रहे हैं फ्रेंड्स, इस शेयर में अगर आपने एक साल पहले 9 लाख रुपए लगाए होते तो वो आज एक करोड़ रुपया बन चुका होता। फ्रेंड्स, इस शेयर ने अपने इन्वेस्टर्स को ज़बरदस्त तरीके से मालामाल किया है। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे क्या इस पर्टिकुलर शेयर में अभी भी कोई निवेश का मौका बचा है और जो एग्जिस्टिंग इन्वेस्टर हैं उनकी क्या रणनीति अब इस शेयर को लेकर होनी चाहिए। फ्रेंड्स, आज जिस शेयर की हम बात कर रहे हैं वो है अदानी ग्रीन्स का शेयर। इस शेयर को हमने अपने चैनल पर काफ़ी बार कवर किया है। इवन पिछले दो हफ्ते पहले ही हमने अपनी वीडियो में आपको बताया था कि इस स्टॉक में एक फ्रेश ब्रेकआउट हुआ है और अगर ये इस रेंज को तोड़ता है तो एक बहुत बड़ा मूव इस स्टॉक में आने वाले टाइम में देखने को मिल सकता है। फ्रेंड्स, इस स्टॉक ने पिछले एक साल में ग्यारह सौ परसेंट से ऊपर का रिटर्न दिया है। पचपन रुपये का इसका जो है फिफ्टी टू वीक का लो है, वहाँ से इस स्टॉक ने छह सौ सत्तर रुपये तक का मूव दिखाया है। मोटा मोटा मान के चलिए दस गुने से ज़्यादा ये स्टॉक पिछले एक साल में बढ़ चुका है। फ्रेंड्स, अदानी ग्रीन की जो मार्केट कैपिटल है वो एक लाख करोड़ क्रॉस कर चुकी है। अदानी ग्रुप की ये पहली कंपनी है जिसकी मार्केट कैपिटल एक लाख करोड़ क्रॉस की है और अदानी ग्रुप की मार्केट कैपिटल के टर्म्स में ये सबसे बड़ी कंपनी है। अदानी ग्रुप का अगले पाँच साल में पचास हजार करोड़ रुपए से ज़्यादा रिन्यूएबल एनर्जी में इन्वेस्टमेंट करने का प्लान है। ये कंपनी जो है पर्टिकुलरली अदानी ग्रीन, ये जो है अगले पाँच साल में दुनिया की सबसे बड़ी सोलर एनर्जी कंपनी, इवन अगले कुछ सालों में दुनिया की सबसे बड़ी रिन्यूएबल एनर्जी कंपनी बनने का इनका प्लान है और लगातार इनको बड़े-बड़े ऑर्डर्स मिल रहे हैं। इस कंपनी में फ्रेंड्स ज़बरदस्त मूव तब देखने को मिला था जब पिछले कुछ महीने पहले इसको एस ई सी आई से, solar energy corporation of India से एट गीगावाट का एक बड़ा ऑर्डर मिला था। उसके बाद कंपनी ने जो है अपने फ्यूचर प्लान्स बताए थे कि अपनी कैपेसिटी भी जो है ये आने वाले टाइम में कई गुना बढ़ाने वाले हैं और आने वाले टाइम में ये दुनिया की सबसे बड़ी रिन्यूएबल एनर्जी कंपनी बनना चाहते हैं। फ्रेंड्स, इस कंपनी ने टोटल कंपनी के साथ एक जेवी भी किया था जहां पर इंडिया के आठ स्टेट में ये जो है सोलर एनर्जी के प्लान डेवलप करेंगे। इन सब न्यूज़ फ्लो के बीच में इस कंपनी में ज़बरदस्त जो है स्पर्ट देखने को मिला और स्टॉक जो है अपने लोअर लेवल से कई गुना बढ़ चुका है। मार्च क्वार्टर के लिए कुछ क्वार्टर के रिजल्ट्स भी इसके काफ़ी अच्छे देखने को मिले हैं, काफ़ी ग्रोथ देखने को मिली है in terms of profit and revenue. अब फ्रेंड्स बात आती है कि अगला ट्रिगर क्या है और आगे इस स्टॉक में क्या स्ट्रेटेजी होनी चाहिए। फ्रेंड्स, हमने अपनी पिछली वीडियो में भी आपसे डिस्कस किया था कि इस कंपनी में एक सबसे बड़ा ट्रिगर ये है कि इस कंपनी की पचहत्तर परसेंट स्टेक प्रमोटर के पास है और बाईस परसेंट एफ आई आईज के पास, सिर्फ तीन परसेंट स्टेक पब्लिक और जो है डीआईआईज वगैरह के पास है, तो फ्री फ्लोट बहुत कम है, जिसकी वजह से स्टॉक में वॉल्यूम बहुत कम रहती है। आने वाले टाइम में जो प्रमोटर हैं वो अपने स्टेक को डाइल्यूट कर सकते हैं, बेच सकते हैं। जिस तरह की मार्केट कैपिटल इस कंपनी को मिल रही है, वैल्यूएशंस मिल रहे हैं करंट में एक लाख करोड़ की, अगर इस प्राइस के आसपास या इसके ऊपर कहीं ये स्टेक डाइल्यूट करते हैं तो प्रमोटर एक बहुत बड़ा पैसा उठा सकते हैं, जहां पर जो है कंपनी में नए इन्वेस्टर्स देखने को मिल सकते हैं और ये कंपनी भी रिलायंस इंडस्ट्रीज की तरह एक बड़ा मूव दिखा सकती है। अब बात आती है नेक्स्ट स्ट्रेटेजी क्या होनी चाहिए। अगर कोई नया इन्वेस्टमेंट करने की सोच रहा है तो इन लेवल पर बिल्कुल भी नहीं करना है। स्टॉक करेक्ट होए, नीचे आए तो आप इन्वेस्टमेंट करिए, क्योंकि जितने भी इनके प्रोजेक्ट्स हैं उनके एग्जीक्यूशन में तीन से पाँच साल लगने हैं। तो गोइंग फॉरवर्ड जो है मार्केट वैल्यूएशंस को देखिएगा, अभी वैल्यूएशंस के हिसाब से कंपनी थोड़ी महंगी लग रही है, अच्छी चीज़ें सारे फैक्टर्ड इन हैं और स्टॉक बढ़ भी बहुत चुका है। अगर फ्रेंड्स करेक्ट होता है, नीचे आता है, एंट्री का मौका दे और आपका लॉन्ग टर्म का व्यू एटलीस्ट तीन साल का, तो आप इसमें इन्वेस्टमेंट करें। वो लोग जो ऑलरेडी नीचे के लेवल से होल्ड करते आ रहे हैं या नीचे के लेवल पे बाय किया हुआ है, वो जो है ट्रेलिंग स्टॉप लॉस के साथ होल्ड करें। करंट लेवल से थोड़ा और बढ़े, सात सौ सवा सात सौ के आसपास छोटे छोटे क्वांटिटी में प्रॉफिट बुक करें अगर उनका नज़रिया शॉर्ट टर्म का है। अगर लॉन्ग टर्म दो तीन साल होल्ड कर सकते हैं तो होल्ड करके रखिए। आने वाले टाइम में जिस तरह के सेक्टर में ये कंपनी काम कर रही है, रिन्यूएबल एनर्जी जो कि माना जा रहा है कि एनर्जी का फ्यूचर है, और जिस तरह से अदानी ग्रुप का पूरा फोकस इस पर्टिकुलर कंपनी के ऊपर है, ये यहाँ से भी लॉन्ग टर्म में एक बड़ा रिटर्न दे सकती है। पर मेन बात यही है कि इस पर ऑलरेडी बहुत ज़्यादा आ चुका है, अच्छी चीज़ें फैक्टर्ड इन है, तो एक करेक्शन जो है इसमें यहाँ से आनी चाहिए, कोई बहुत बड़ी नहीं, पर आप मान के चलिए मोटा मोटा पंद्रह बीस परसेंट ये स्टॉक यहाँ से करेक्ट हो जाए तो कोई बड़ी बात नहीं है। जिस तरह का मूव इसमें आया है, थोड़ा और ऊपर बढ़े उसके बाद करेक्शन आए तो फ्रेश एंट्री ना करें। और अगर लॉन्ग टर्म का व्यू है तो होल्ड करिए, शॉर्ट टर्म का व्यू है तो छोटे छोटे क्वांटिटी में प्रॉफिट बुकिंग की स्ट्रेटेजी आपकी होनी चाहिए। फ्रेंड्स फर्दर आपकी कोई भी क्वेरी इस पर्टिकुलर स्टॉक को लेकर या किसी और स्टॉक को लेकर हो, आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। ये वीडियो आपको पसंद आई है तो अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, और अगर आपने मेरा चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.